पाकिस्तान के नॉर्थ वजीरिस्तान में इस बीच बड़ी खबर यह कि काउंटिंग के दौरान फायरिंग हो गई, खुलेआम ताबड़तोड़ गोलियां चल गईं। फायरिंग में पूर्व MNA Mohsin Dawar जख्मी हुए हैं, ये बताया जा रहा है। वजीरिस्तान में दरअसल मतगणना चल रही थी और मतगणना के दौरान ही फायरिंग हो गई। किस तरह ताबड़तोड़ फायरिंग की आवाज इस वक्त सुनाई दे रही है और लोग भागते हुए दिख रहे हैं। पाकिस्तान में देखिए किस तरह की दहशत फैली हुई है। मतगणना के दौरान इस तरह फायरिंग होती है, वो भी ताबड़तोड़, एक के बाद एक कई दो गोलियां दागी गई और इस तरह फायरिंग के बाद लोग भागते हुए, लोगों की भीड़ आपको देख सकते हैं आप कि लोग भागते हुए नजर आ रहे हैं। एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस वक्त TV9 bharatvarsh आपको दिखा रहा है। गोली चलने की आवाज सुनाई दे रही है। चुनाव के बाद हिंसा से जुड़े मामले सामने आए हैं। सैकड़ों की तादाद में यहां पर लोग इकट्ठा थे, मतगणना चल रही थी और इसी दरमियान फायरिंग हो गई। ताबड़तोड़ गोलियां चलती हुई दिख रही हैं और ये और ज्यादा मंजर को खौफजदा करता है। एक तरफ चुनाव जैसा माहौल तो दूसरी तरफ फायरिंग हो रही है। लोगों के बीच दहशत फैल गई है, लोग इधर उधर भागते हुए दिख रहे हैं। लोगों की भीड़ आप देख रहे हैं कैसे लोग तितर बितर हो रहे हैं, अपनी जान बचाने की कोशिश हो रही है, लेकिन इस बीच सरेआम फायरिंग होती है, सरेआम गोलियां चल जाती हैं। और गुलाम अब्बास और ज्यादा जानकारी के साथ इस वक्त सीधे हमारे साथ पाकिस्तान से जुड़ रहे हैं। गुलाम, ये तस्वीरें और ज्यादा डराती हैं, मंजर को और ज्यादा खौफजदा करती हैं। हुआ क्या, क्यों फायरिंग हुई?
जी देखें, बिल्कुल ये मोहसिन दावड़ हैं, पाकिस्तान के फॉर्मर मिनिस्टर भी रह चुके हैं और इसके साथ साथ ये फॉर्मर ex-MNA भी हैं, मेंबर नेशनल असेंबली थे। ये नेशनल असेंबली की हल्का 40 से इलेक्शन लड़ रहे थे और रिगिंग के खिलाफ इन्होंने डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर के ऑफिस के बाहर ये प्रोटेस्ट कर रहे थे कि वहां पे इनको हटाने के लिए पुलिस और इनके दरमियान मुठभेड़ हुई और उसके बाद फायरिंग हुई, जिसमें मोहसिन दावड़ जो है वो खुद इंजर्ड हुए हैं, जिनको हॉस्पिटल में मुंतकिल कर दिया गया है।
जी
काफी और भी लोगों के घायल होने की खबरें हम तक पहुंच रही है और ये प्रोटेस्ट किया जा रहा था रिगिंग में, क्योंकि पाकिस्तान में जो चुनाव हुए हैं उसके ऊपर काफी सारी पार्टियां सवालात उठा रही हैं और मोहसिन दावड़ क्योंकि खुद इस हल्के से इलेक्शन लड़ रहे थे और उन्हें उनका ये आरोप था कि वो जीत रहे थे, लेकिन अभी तक उनको जो है उनका रिजल्ट जो है वो चेंज किया जा रहा है, जिसके बाद रिगिंग का आरोप लगाते हुए उन्होंने प्रोटेस्ट शुरू किया था। तो वहां पर ये इंसिडेंट हुआ है जिसमें मोहसिन दावड़ खुद इंजर्ड हुए हैं।
ठीक, बड़ी बात आप बता रहे हैं, गुलाम बता रहे हैं कि मोहसिन दावर घायल हुए हैं, उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मिरान शाह ये इलाका है जहां पर देखिए जबरदस्त फायरिंग की आवाजें सुनाई दे रही हैं। और एक और तस्वीर आपको हम दिखाने जा रहे हैं कि किस तरह लोगों में दहशत है, लोग नारेबाजी पर उतर आए हैं और लोगों में इस वक्त देखिए असमंजस की स्थिति है। एक तरफ चुनावों के दौरान मतगणना जारी और देखिए लोगों की भारी भीड़ यहां पर जमा होती हुई दिख रही है और इस बीच फायरिंग। सड़कों पर मौजूद थे और अचानक से फायरिंग होनी शुरू हो जाती है। एक और तस्वीर अब हम आपको दिखाने जा रहे हैं किस तरह की सूरत हाल है, लोग घायल हुए हैं, जो घायल हुए हैं वो तस्वीर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। लोगों में रोष है, आक्रोश है, अचानक से गोलियां चलनी शुरू हो जाती हैं। मिरान शाह इलाका उत्तरी वजीरिस्तान का, यहाँ पर आरोप भी कई तरह के लगे कि धांधली हुई है, लेकिन मतगणना के दौरान इस तरह के हालात जब बन जाते हैं तब लोगों में और ज्यादा खौफ पसर जाता है। ये देखिए लोगों की हालत देखिए, जो घायल वहां पर हैं उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया जा रहा है, अस्पताल में भर्ती। लेकिन किसने फायरिंग की ये जानकारी गुलाम से लेते हैं। गुलाम हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। गुलाम, क्या मामला है ये उत्तरी वजीरिस्तान का? फायरिंग किसने की, किस पर आरोप लग रहा है? और गुलाम से कोशिश करते हैं हम दोबारा संपर्क करने की, लेकिन दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। देखिए फायरिंग का पहला वीडियो जो इस वक्त आप देख रहे हैं। और इस बीच हमारे साथ कराची से संवाददाता जुनैद जुल्फिकार जुड़ चुके हैं। जुनैद साहब, मैं आपके पास आ रही हूं। इस वक्त जो हम तस्वीरें दिखा रहे हैं वो वाकई दहला देने वाली तस्वीरें हैं। लोग सड़कों पर खड़े हुए हैं सैकड़ों की तादाद में और अचानक फायरिंग हो जाती है। जुनैद साहब, आप सुन पा रहे हैं?
जी बिल्कुल जो है जी बिल्कुल जो है तकरीबन जो सिंध का जो इंतखाबी रिजल्ट है वो तो क्लियर हो चुका है, पीपल्स पार्टी ने वाज़ेह अक्सरियत ली है, लेकिन कराची में कहीं जो है हमें नजर आ रहा है कि लोग जो है अपने रिजल्ट से जो है मुतमईन नहीं है, आवाम जो है वो सड़कों पर खड़ी है बिल्कुल।
जी, किसने की ये फायरिंग?
और जो नताइज जो पहले आ रहे थे गैर हतमी और गैर सरकारी, उसके बाद जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो नताइज आना शुरू हुए तो उसमें वाज़ेह फ़र्क देखा गया है, जिसकी वजह से अवाम में गुस्सा और तशवीश का इज़हार पाया जा रहा है। जी।
तो क्या स्वीकृति नहीं है लोगों की, इस वजह से सड़कों पर उतर आ रहे हैं? और अगर प्रोटेस्ट कर रहे थे तो गोलियां कैसे चल जाती हैं अचानक से?
जी, इसमें यह है कि कहीं पर जो है इंतशार फैलाने वाले लोग भी यहाँ पर हमें नज़र आते हैं। जो है एक तो पुरअमन प्रोटेस्ट हो रहा था, लेकिन अवाम में जो गुस्सा है और जो उसका वो है, तो जो सिक्योरिटी के साथ जो उनका रिएक्शन जो है वो सामने आना शुरू हो जाता है, तो ये अभी तो सूरत हाल जो है उसको कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। जी।
ठीक है, ठीक है जुनैद साहब, शुक्रिया आपका ये ताज़ा सूरत हाल बताने के लिए। लेकिन ये मंजर बहुत ज़्यादा दहशत में डाल देने वाला है। ये देखो, एक और तस्वीर आपको दिखा रहे हैं किस तरह ताबड़तोड़ गोलियां इस वक्त आसमान से आवाज़ सुनाई दे रही है ताबड़तोड़ गोलियों की।